तो गाइस आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपका फ़ोन सोलो और हैंग करता है तो आज के इस वीडियो के अंदर तीन सेटिंग करने के बाद आपका फ़ोन बिल्कुल सोल्यूशन मिल जाएगा और फास्ट चलने लगेगा। बस मात्र तीन सेटिंग करना है आपको आपके फ़ोन में, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिएगा। ये सेटिंग करने के बाद आपका फ़ोन बिल्कुल ही हैंग नहीं करेगा और आपका फ़ोन बिल्कुल फास्ट और स्मूथ चलने लगेगा। तो चलिए गाइस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो अभी तक लाइक नहीं किया हो तो लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लेना ताकि हमारी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। सबसे पहले हम आपको बता दें फर्स्ट सेटिंग में कि यहाँ पे आपको बहुत ही सारे एप्लीकेशन आपके फ़ोन में रहती है और किसी भी एप्लीकेशन को आप डिलीट कर देते हो। कई बार लाइफ में अगर आप अपने फ़ोन को यूज करते हो तो बहुत सारा एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हो और डिलीट कर देते हो, ठीक है। लेकिन उस रियल में डिलीट नहीं होती है, आपके फ़ोन में से तो गायब हो जाती है। लेकिन आपको उसको देखने के लिए सिंपली करना क्या है कि गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद क्या है यहाँ पे पूरा डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे एक आपका लोगो दिख जाएगा, डीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे मिल जाएगा आपको मैनेज ऐप्स डिवाइस का ऑप्शन। सिंपली आपको यहाँ पे टैप करना है, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे टैप करोगे तो सिंपली आपको मैनेज का ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप मैनेज का ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे दिखेगा इंस्टॉलेड का ऑप्शन है, यहाँ पे टैप करना है और नीचे आपको देखने को मिलेगा installed not installed. Not installed पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो बहुत सारी एप्लीकेशन जो भी आपने डिलीट किया हुआ था आपके सामने आ जाएगा, आपके प्ले स्टोर में सारी की सारी शो कर जाएगी, ठीक है। तो आपको यहाँ से बिल्कुल आसानी के साथ इसको रिमूव करना है, ठीक है। जब तक ये एप्लीकेशन रहेगी तब तक आपका रैम यहाँ पे रखा रहता है, ठीक है। ये एप्लीकेशन जो भी देख रहे हैं आप यहाँ पे खर्च करता रहता है आपके रैम को। तो यहाँ से आपको एक एक को टिक करना है और टिक करने के बाद आपको यहाँ पे जैसे ही आप टिक करने लगोगे तो चलिए मैं आप बता देते हैं। तो टिक करने के बाद यहाँ पे जितने भी एप्लीकेशन आपको टिक करना है, हटाना है, सारी एप्लीकेशन वन बाई वन हटा दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे डिलीट का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पे रिमूव का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ से एप्लीकेशन जितनी भी है रिमूव हो जाएगी, तो सारी की सारी एक एक करके आप रिमूव कर लेना। तीसरा सेटिंग में आपको हम बताने वाले हैं काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेटिंग जो कि आपको बहुत ही काम आने वाली है, तो वीडियो को देखते रहिएगा। सबसे पहले यहाँ पे आपको डाटा का ऑप्शन मिल जाता है, तो डाटा ऑन करके आप कभी-कभी सो जाते हो या अचानक भूल जाते हो, पॉकेट में रख लेते हो अपने फ़ोन को, तो यहाँ पे होता क्या है, आपके डाटा ऑन होने से आपके फ़ोन में अंदर ही अंदर इसका काम चालू रहता है, ठीक है। तो आपको सिंपली ये प्ले स्टोर का ही काम है, तो प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद फिर से डीपी पे आपको टैप करना है और डीपी पे टैप करने के बाद आपको फिर से यहाँ पे नीचे आ जाना है और आपको सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको सेटिंग का ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर लोगे, इस सेटिंग में आपको सिंपली करना क्या है कि यहाँ पे नेटवर्क पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आपको मिल जाएगा ऑटो अपडेट्स का ऑप्शन, सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है और डू नॉट ऑटो अपडेट्स पे क्लिक करके डन कर देना है, क्योंकि हमको ऑटो अपडेट नहीं चाहिए। ऑटोमेटिकली डाटा ऑन रहता है तो ऑटो अपडेट चालू रहता है और अपने आप आपका रैम खर्च कर लेता है आपका फ़ोन, ठीक है। तो एप्लीकेशन भर जाती है और अपडेट के मारे आपका फ़ोन का रैम कम हो जाता है और आपका फ़ोन बिल्कुल स्लो काम करने लगता है। तो इस सेटिंग को ज़रूर कर लीजिएगा। उसके बाद हम अगले सेटिंग की तरफ चलते हैं। अगला सेटिंग में आपको ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेटिंग है, तो डीपी पे क्लिक करने के बाद सेटिंग के ऑप्शन पे चले आइएगा। जैसे ही सेटिंग के ऑप्शन पे आओगे गाइज तो यहाँ पे आपको फिर से नेटवर्क परफॉर्मेंस का ऑप्शन दिखेगा, वहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप वहाँ पे क्लिक कर लोगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि ऑटो अपडेट्स तो हो गया है, ऑटो प्ले वीडियो का ऑप्शन। तो सिंपली ऑटो प्ले वीडियो पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद do not auto play video पे क्लिक करके और डन कर देना है। इससे होगा क्या कि आपके गूगल प्ले स्टोर में बहुत सारी एप्लीकेशन की वीडियो होती है जो कि ऑटोमेटिकली प्ले हो जाती है और आपको आपका फ़ोन लोड लेने लगता है और आपका रैम जो डाउनलोड होता है वीडियो चलने के लिए उस पर भर जाती है, ठीक है। तो ये सेटिंग जरूर कर लीजिएगा। इस सेटिंग को करने के बाद आपका फ़ोन काफ़ी ज़्यादा स्मूथ दिखेगा। तो लाइक जरूर कर देना और हो सके तो वीडियो कमेंट बॉक्स में अपना राय जरूर देना। चैनल पर।